नमस्कार, आप देख रहे हैं S P nine news. S P nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा। बात करने जा रहे हैं हम आज गुजरात चुनाव को लेकर कि गुजरात में क्या होने वाला है। इस साल के अंत में गुजरात का चुनाव है, लेकिन चुनाव से पहले यहाँ पर तस्वीरें कुछ और ही कहती नजर आ रही है। आपको बता दें कि गुजरात में आम आदमी पार्टी की एंट्री से तमाम पार्टियों में तहलका मच चुका है। आम आदमी पार्टी की एंट्री जब से हुई है तब से देखने को मिल रहा है कि bjp के भी होश उड़ रहे हैं और कांग्रेस को भी समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार वो कौन सा ऐसा चेहरा उतारे जो यहाँ पर bjp को भी टक्कर दे और आम आदमी पार्टी को। लेकिन इस बीच देखा जा रहा है कि आज आम आदमी पार्टी ने यहाँ राघव चड्ढा को उतारा गया है। राघव चड्ढा पहले पंजाब में भी उतरे थे और देखा गया था कि पंजाब का जो चुनाव था वो राघव चड्ढा के चेहरे पर ही लड़ा गया था, क्योंकि वहां पर राघव चड्ढा ने जिस तरीके से प्रचार प्रसार किया था उसको देखते हुए वहां पर आम आदमी पार्टी ने काफी ज्यादा मेहनत करी थी और यही सब कुछ सोचकर देश arvind kejriwal ने राघव चड्ढा को गुजरात में उतारा है। और अब देखना यह है कि राघव चड्ढा के गुजरात में उतरने से क्या bjp के वोटर्स क्या arvind kejriwal की तरफ रुख करेंगे, क्योंकि जिस तरीके से arvind kejriwal की जनसभाएं देखी जा रही है और उसमें भीड़ का जो तांता लग देखने को मिलता है उसको देखकर कहा जा सकता है कि bjp का जो वोटर्स है वो रुख कर रहा है आम आदमी पार्टी की तरफ। आज हम इसी मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं और चर्चा करने के लिए मेरे खास मेहमान अबरार मेरे साथ मौजूद है। अबरार से हम जानना चाहेंगे कि गुजरात चुनाव से पहले गुजरात में क्या देखने को मिल सकता है, क्या वाकई में ही जिस तरीके से arvind kejriwal आज अपना काम कर रहे हैं, गुजरात में जनसभाएं कर रहे हैं, राघव चड्ढा को उन्होंने वहां पर उतार दिया है, तो क्या इन सब का असर वाकई में गुजरात में पड़ने वाला है?
देखिए, arvind kejriwal जिस तरीके से गुजरात की तरफ एक सियासी रुख अपना किया, उसको लेकर के अब भारतीय जनता पार्टी जो है लगातार फिक्रमंद है, क्योंकि arvind kejriwal का गुजरात में जाना ही bjp के लिए खतरे की घंटी है। लगातार आप देखिए कि आम आदमी पार्टी का विस्तार देश के अलग अलग राज्यों में देखने को मिल रहा है। दिल्ली में उनकी सरकार बनी, फिर पंजाब में उन्होंने अपने झंडे गाड़े, उसके बाद अब उनका रुख हुआ है गुजरात की तरफ। गुजरात में लगभग एक महीने से पूरी तरीके से सरगर्म है वो और लगातार अलग अलग जगहों पर गुजरात में वो जनसभाएं कर रहे हैं और जनसभाओं में जिस तरीके से भीड़ जो है वो उमड़ रही है, उससे ये बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है कि आने वाले समय में bjp की मुश्किलें जो है वो और ज़्यादा बढ़ रही है। साथ ही ये भी सवाल है कि जिस तरीके से वहाँ पर जनता की भीड़ है और युवा जो खास तौर से arvind kejriwal की तरफ एक उम्मीद की नज़र से देख रहा है, ताकि रोजगार और लगातार जो वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार होने के बावजूद भी विकास का जो एक तरीके से मापदंड है वो बिल्कुल एक नीचे स्तर पर आ गया, क्योंकि लगातार वहां पर तरह तरह के दावे जो वो किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गुजरात मॉडल कह करके पूरे देश में जो प्रचार प्रसार तो किया गया, लेकिन गुजरात की जनता उस सरकार से कितनी सहमत है, उस सरकार से कितनी संतुष्ट है, ये सवाल वहां की जनता आज arvind kejriwal की रैलियों में आकर के अपनी बातें रखती हुई नजर आ रही है। लेकिन arvind kejriwal वहां पर इतनी तमाम सारी रैलियां करने के बावजूद भी उनके लिए बड़ी चुनौती ये है कि क्या गुजरात जैसे गढ़ में, जो कि bjp का गढ़ कहा जाता है, और वहां पर जितनी मजबूत है bjp उतनी मजबूत शायद ही किसी और प्रदेश में हो। तो इस बात को भी कहीं ना कहीं जहन में रखना होगा। और arvind kejriwal के लिए गुजरात में अपने फतेह के जो झंडे गाड़ना इतना आसान नहीं होगा। भले ही उनको विधानसभा चुनाव में छह सात सीटें आ जाए, लेकिन इन सीटों के हासिल करने का भी सीधे तौर पर मतलब यही होगा कि गुजरात में भारतीय जनता पार्टी के विकल्प में एक नई पार्टी जो है वो लोगों के लिए मौजूद है। भले ही वहां पर कांग्रेस पार्टी मौजूद हो विपक्ष के रूप में, लेकिन कांग्रेस का जनाधार जो है वो जमीनी स्तर पर बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा। यही वजह है कि अब आम आदमी पार्टी उस जगह को फुलफिल करने के लिए वहां पर मौजूद है और जनता का समर्थन उनको लगातार मिलता हुआ नजर आ रहा है।
बिल्कुल, यहाँ पर जनता का समर्थन लगातार मिलता नजर आ रहा है और जैसे कि अबरार ने बताया कि arvind kejriwal की जनसभाओं में भीड़ भी देखने को मिल रही है, लेकिन अबरार भीड़ तो मुझे लगता है उत्तर प्रदेश के चुनाव में प्रियंका गांधी की सभाओं में भी देखने को मिली थी। जिस तरीके से प्रियंका गांधी ने वहां पर पूरी तरीके से अपनी ताकत झोंक दी थी, उसको देखकर भी यही कहा जा रहा था कि यहाँ सरकार कांग्रेस की आएगी, लेकिन क्या मिला। ठीक उसी तरह यहाँ पर भी ऐसा कुछ देखने को जरूर मिल सकता है कि arvind kejriwal की जनसभा में भीड़ है, लोग हैं, बिल्कुल है यहाँ पर, लेकिन अंजाम क्या निकलेगा यहाँ पर, क्योंकि आप शायद ये बहुत अच्छे से जानते होंगे कि सत्ताईस साल से वहां पर राज कर रही है bjp, और bjp को हिलाना इतना भी आसान नहीं है जितनी की तमाम पार्टियां सोच रही हैं। जैसे कि आपने अभी बताया कि कांग्रेस वहां पर बिल्कुल भी नहीं नजर आ रही है, वहां क्या मुझे लगता है राजनीतिक पार्टी से ही कांग्रेस खत्म होती नजर आ रही है। हालांकि भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी द्वारा आज आठ दिन हो गए हैं चलते, लेकिन इस भारत जोड़ो यात्रा का जो रिस्पॉन्स आएगा वो दो हज़ार चौबीस में आने आ सकता है। गुजरात में तो मुझे कुछ नहीं लगता है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि arvind kejriwal की जनसभाओं से वाकई में ये कहा जा सकता है कि आ, जो गुजरात का चुनाव गुजरात की मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेंगे वो kejriwal की तरफ से कोई नेता होगा?
देखिए, arvind kejriwal की रैली में मात्र भीड़ की बात नहीं है, क्योंकि लगातार आप देखिए कि दिल्ली में जिस तरीके से उन्होंने एक सफल सरकार चलाई है और लगातार जनता के हित में जिस तरीके से उन्होंने फैसले लिए, योजनाएं लागू की है, उससे ख़ास तौर से जो है गुजरात की जनता काफ़ी प्रभावित है। और यही वजह है कि अगर गुजरात जैसे बड़े प्रदेश में kejriwal को वहाँ पर अगर जनता सरकार में लाती है तो फिर वहाँ पर एक तरीके से इन तमाम योजनाओं को लागू करने का भी मौका मिलेगा। अब देखिए कि पंजाब में भी इसी तरीके की योजना जो लागू की जा रही है, जिस तरीके की योजना दिल्ली में लागू की गई है, और इसी उम्मीद के साथ अब गुजरात की जो तमाम जनता है, खास करके मध्यम वर्ग क्लास के लोगों की बात की जाए तो उनकी एक तरीके से आशा लगी हुई है कि arvind kejriwal अगर गुजरात में आते हैं तो फिर गुजरात की सियासी तस्वीर जो बदलती हुई नजर आएगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को जिस तरीके से गुजरात की जनता ने तमाम मौके दिए और लगभग सत्ताईस सालों तक वहां पर अगर भारतीय जनता पार्टी राज की है तो फिर उसका परिणाम जो वो किस तरीके से निकल करके आया ये भी bjp को बतलाना पड़ेगा। और सीधी सी बात यह है कि एंटी इनकम्बेंसी जो सरकार के खिलाफ जरूर होगी, क्योंकि सत्ताईस साल एक बड़ा अरसा होता है और इतने बड़े अरसे में हो सकता है कि लोगों की नाराजगी जो वो सरकार से देखने को मिले और उसका फायदा arvind kejriwal उठा करके चले जाए।
बिल्कुल, ये एकदम सही बात है कि जहां एक राज्य में सत्ताईस साल एक सरकार ने राज कर लिया, एक पार्टी ने राज कर लिया, अब जनता बिल्कुल ये चाहती है कि बदलाव उनको चाहिए, उनको दिल्ली और पंजाब जैसी सर्विस बिल्कुल चाहिए, उनको मुफ्त की बिजली बिल्कुल चाहिए, मुफ्त बसों में महिलाओं के लिए वाली सुविधा बिल्कुल चाहिए, स्वास्थ्य में सुधार बिल्कुल चाहिए, शिक्षा में सुधार बिल्कुल चाहिए। तमाम मुद्दे ऐसे हैं जो कि kejriwal के गुजरात वासियों को पसंद आ रहे हैं और एक यही बड़ा कारण है कि आज गुजरात में अगर महिलाओं से पूछा गया तो महिलाओं का कहना है कि हमें भी मुफ्त की बिजली चाहिए। सबसे बड़ी बात है मुफ्त की बिजली, क्योंकि देखिए बिजली एक ऐसी चीज है मुझे लगता है जो आम जनता के लिए बेहद ज्यादा जरूरी है। बिजली का बिल इतना ज्यादा मात्रा में आता है कि शायद ये बता पाना बहुत ही मुश्किल होगा, लेकिन बिजली की सुविधा arvind kejriwal ने दी, दो सौ यूनिट फ्री, वही सब कुछ चाहते हैं गुजरात वासी और इसीलिए सत्ता में बदलाव लाना चाहते हैं, सरकार को बदलना चाहते हैं। एक यही बड़ा कारण है कि गुजरात वासियों का कहना है कि इस बार हमें arvind kejriwal चाहिए, यानी कि आम आदमी पार्टी चाहिए, और इसीलिए bjp का वोट बैंक रुख कर रहा है arvind kejriwal की तरफ। अब देखना ये होगा कि आखिरकार आने वाले चुनावों का जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन ऐसे ही तमाम खबरों के लिए और गुजरात की अन्य अपडेट्स के लिए देखते रहिएगा S P N nine news. धन्यवाद।